नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel A to Z study में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा कक्षा 3 हिंदी की बुक वीणा का पाठ नंबर 18, हम अनेक किंतु एक। ये हमारी एक कविता है। पहले हम लोग इस कविता को समझेंगे और फिर इसके प्रश्न उत्तर को हल करेंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हैं कई प्रदेश के किंतु एक देश के। क्या है इन पंक्तियों का अर्थ? इन पंक्तियों में ये कह रहे हैं, हैं कई प्रदेश के। देखो, हमारे देश के अंदर बहुत सारे प्रदेश पड़ते हैं, ठीक। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, केरला, तमिलनाडु, असम, ठीक, बहुत सारे प्रदेश पड़ते हैं। लेकिन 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 ये सारे प्रदेश किस देश के अंदर आ रहे हैं? ये सभी आ रहे हैं हमारे देश भारत के अंदर। मतलब ये है कि हमारे हमारा जो देश है वो उसके अंदर हैं तो बहुत सारे प्रदेश, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारा देश बटा हुआ है। नहीं नहीं नहीं, हमारा जो देश है उसके अंदर बहुत सारे प्रदेश हैं, लेकिन ये सारे प्रदेश किस में आते हैं? हमारे देश के अंदर आते हैं। मतलब इतने प्रदेश होने पर भी हमारा देश बटा नहीं है, हमारा देश एकजुट है, ठीक है। हैं कई प्रदेश के, मतलब हम लोग आते तो कई प्रदेशों से हैं किंतु एक देश के, लेकिन हम सभी लोग किससे हैं? एक ही देश से हैं। और वो देश कौन सा है? हमारा महान भारत। विविध रंग रूप है, हमारा रंग रूप अलग है, मतलब किसी का कोई पहनावा, कोई दिखने में कैसा है, हमारा रंग रूप बहुत ज़्यादा अलग है। भारत के अंग हैं, लेकिन उसके बावजूद, अलग-अलग होने के बावजूद भी हम सभी क्या हैं? हम सभी भारत का ही हिस्सा हैं, ठीक। कहीं पे कोई आदमी धोती पहनता है, कहीं पे पैंट शर्ट पहनता है, कहीं पे कुछ खाया जाता है, कहीं पे कुछ बोला जाता है, लेकिन इसके बावजूद हम सभी क्या हैं? हम सभी भारत के अंग हैं, यानी भारत का ही हिस्सा हैं। भारतीय वेश एक हम अनेक किंतु एक, और हम सभी का जो वेश है वो कैसा है? भारतीय है। मतलब ये है कि हम सभी भारत के ही हैं, ठीक। हम अनेक किंतु एक, मतलब हम हैं तो अनेक लेकिन हम एक हैं। इस पंक्ति का मतलब ये होता है कि भाई हम हैं तो अनेक, मतलब हम हैं तो बहुत सारे लोग अलग-अलग जगह से आते हैं, अलग-अलग खाते हैं, अलग-अलग पहनते हैं, लेकिन उसके बावजूद अंत में हम सभी कौन हैं? हम सभी भारतीय हैं, हम सभी एक ही देश के हैं।
बोलियां हजार हैं, टोलियां हजार हैं। हमारे देश के अंदर बोलियां हजार, यानी कि आपको बहुत सारी भाषाएं देखने को मिलेंगी। हमारे देश की एक बहुत ही शानदार खास बात मैं आपको बताता हूँ, अगर आप हमारे देश के अंदर ज़्यादा नहीं 50 किलोमीटर का ही सफ़र कर रहे हो ना, तो आपको हर 50-50 किलोमीटर पे एक नई बोली देखने को मिल जाएगी। हमारे देश में इतनी सारी बोलियाँ चलती हैं। तो बोलियाँ हज़ार हैं, मतलब हज़ारों बोलियाँ हैं हमारे देश के अंदर, टोलियाँ हज़ार हैं और हज़ारों टोली, टोली का मतलब होता है समूह, समूह भी हज़ार हैं, कंठ भी अनेक हैं और कंठ अनेक, कंठ अनेक मतलब गले अनेक, मतलब बोलने का लोगों का तरीका भी अनेक है। राग भी अनेक हैं, गाने का तरीका भी अलग है। राग, राग का इस्तेमाल किसमें होता है? गाने में होता है, मतलब गाने के तरीके भी अलग हैं। किंतु गीत बोल एक है, लेकिन इसके बावजूद जो गीत के बोल हैं वो हमारे एक हैं। हम अनेक किंतु एक, हम अनेक हैं किंतु एक हैं। इस पूरे पैराग्राफ का अर्थ क्या है कि भाई हमारे देश में आपको हजारों बोलियां देखने को मिलेंगी, बहुत सारी बोलियां देखने को मिलेंगी, आपको हमारे देश के अंदर बहुत सारे समूह देखने को मिलेंगे, बहुत सारी टोलियां देखने को मिलेंगी, बहुत सारे अलग-अलग राग देखने को मिलेंगे, बहुत सारे अलग-अलग गाने देखने को मिलेंगे। लेकिन इतनी विविधता होने के बावजूद हमारे देश में एकता बहुत है। मतलब ये है कि भाई इतनी सारी विविधता होने के बावजूद भी हमारे देश के अंदर एकता बहुत है। मतलब बोलियां तो अलग हैं, टोलियां तो अलग हैं, कंठ तो अलग हैं, राग तो अलग हैं, लेकिन जो गीत बोल हैं वो एक हैं, वो हमारे देश के लिए निकलते हैं और वो हमारे दिल से निकलते हैं। हम अनेक किंतु एक, मतलब यही कि हम लोग हैं तो बहुत सारे, लेकिन उसके बावजूद हम सभी लोग क्या हैं, एक ही हैं। एक मातृभूमि है, एक पितृभूमि है, एक ही मातृ, मातृभूमि किसको कहते हैं? जहाँ पे आपका जन्म होता है, ठीक है, जहाँ पे आपका जन्म होता है, जन्म, हमारी जो पृथ्वी है उसको माता बोला जाता है, ठीक है, हमारी धरती को हम लोग माता कहते हैं। तो हमारी जो भारत है वो क्या है, वो है भारत माता, ठीक। तो हमारी एक मातृभूमि, हमारी एक पितृभूमि है, मतलब हमारी जो माता है वो भी एक है, हमारे जो पिता है वो भी एक है, और वो कौन है, वो है हमारा देश भारत। एक भारतीय हम चल रहे मिल मिला कदम, मतलब हम सभी क्या हैं, एक ही भारतीय हैं और अपने बाकी भारतीय भाइयों के साथ में, भाई बहनों के साथ में कदम से कदम मिला के हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। लक्ष्य के समक्ष एक, हम अनेक किंतु एक। लक्ष्य यानी कि जब भी हमारा कोई लक्ष्य होता है तो हम सभी एक हो जाते हैं, भले ही कितनी लड़ाई क्यों ना हो, लेकिन जब हमारे सामने कोई भी एक लक्ष्य होता है, उदाहरण मैं देता हूँ वर्ल्ड कप मैच का, ठीक, जब भी इंडिया का वर्ल्ड कप मैच होता है तो उससे पहले इससे मतलब नहीं आप कौन से राज्य से आते हो, आप कर्नाटक से आते हो, दिल्ली से आते हो, हरियाणा से आते हो, इससे मतलब नहीं, पूरा देश एक टक टीवी के सामने इस उम्मीद में बैठ जाता है कि भाई हमारा देश वर्ल्ड कप जीत के आएगा। मतलब यह कि हमारे सामने जब भी कोई भी एक लक्ष्य आता है तो हमारे देश के अंदर जो द्वेष है, जो कुछ भी है, सब खत्म हो जाता है और पूरा देश एक हो जाता है, पूरा देश एक साथ हो जाता है और एक साथ मिलकर अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ता है। हम अनेक किंतु एक, हम हैं तो बहुत सारे, लेकिन हमारा जो दिल है वो क्या है, एक है। मतलब हम हैं तो बहुत, लेकिन हम सभी एक हैं। और ये बहुत ही प्यारी कविता थी, इसके जो लेखक हैं वो हैं द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी।
ठीक है बच्चों, चलिए इसकी एक छोटी समरी देख लेते हैं। देखो इस कविता के अंदर ना एकता की बात की गई है, मतलब इस कविता के अंदर ये बताया गया है हमारे देश के अंदर विविधता तो बहुत है, लेकिन इतनी विविधता होने के बावजूद हमारे देश के अंदर एकता भी बहुत ज़्यादा है। मतलब ये है कि हमारे यहाँ बहुत सारी बोलियाँ हैं, बहुत सारे राग हैं, खाने का ढंग अलग, पहनने का ढंग अलग, मतलब ये कि विविधताएं तो बहुत हैं, लेकिन इतनी विविधता होने के बावजूद हमारे देश के अंदर एकता बहुत ज़्यादा है। चलिए दोस्तों अब इसके प्रश्न उत्तर को कर लेते हैं। बातचीत के लिए प्रश्न नंबर एक, आप किस देश में रहते हैं, अपने आपका प्रदेश कौन सा है। देखो बच्चों ये वाला जो प्रश्न होता है ना, ये सिर्फ ऐसे बातचीत के लिए होता है, चर्चा करने के लिए होता है, इसमें आपको कॉपी में नहीं लिखना होता है, ठीक है। तो पहला प्रश्न ये कह रहा है कि आप लोग कौन से देश में रहते हो, तो हम सभी किस में रहते हैं, हम लोग रहते हैं भारत में, ठीक है। और अगर ये वीडियो भारत के बाहर का कोई व्यक्ति दे, देख रहा है तो आप अपने देश का नाम बताओगे, ठीक। आपका प्रदेश कौन सा है, आपका जो प्रदेश है वो कौन सा है। तो भाई मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ, अभी मैं करंटली दिल्ली में हूँ। आप लोग बताओ भाई आप लोग कहाँ के रहने वाले हो, ठीक, या फिर आप कहाँ पे अभी रह रहे हो। प्रश्न नंबर दो, आपके घर में कौन-कौन सी भाषा बोली जाती है। तो बताओ बच्चों आपके घर में कौन-कौन सी भाषा बोली जाती है। भाई मेरे घर में तो हिंदी बोली जाती है। अब आप लोग बताओ आपके घर में क्या बोली जाती है। हो सकता है किसी के यहाँ पंजाबी बोली जाती हो, हो सकता है किसी के यहाँ भोजपुरी बोली जाती हो, हो सकता है किसी के यहाँ गुजराती बोली जाती हो, ठीक। तो कोई भी भाषा हो सकती है जो कि आपके घर में बोली जाती होगी। प्रश्न नंबर तीन, आपके घर के आसपास के लोग कौन सी भाषा बोलते हैं। आपका घर जो है उसके आसपास के लोग कौन सी भाषा बोलते हैं। तो भाई मैं उत्तर प्रदेश में रहता हूँ, सभी लोग वहाँ पे ऑलमोस्ट हिंदी ही बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर भी आ, हिंदी ही बोली जाती है वैसे तो ज़्यादातर। प्रश्न नंबर चार, सभी प्रदेश अलग हैं लेकिन सबका देश एक है। आपके मित्रों की टोली में कौन कौन है? हैं ये कैसा प्रश्न था। चलो आ, ये क्या कह रहे हैं कि सभी जो प्रदेश हैं वो तो अलग हैं, लेकिन उसके बावजूद सबका जो देश है वो अलग है, वो एक है, क्योंकि सारे प्रदेश किसमें आते हैं, हमारे एक ही देश के अंदर आते हैं। आपके मित्रों की टोली में कौन कौन आता है, मतलब आपके जो दोस्तों की टोली है, आपके जो दोस्तों का समूह है, उसके अंदर कौन कौन आता है, ऐसा ये पूछ रहे हैं आपसे। चलिए सोचिए और लिखिए, और इन प्रश्नों को हमें कॉपी पर करना है, तो ध्यान से पढ़ना, ठीक है। प्रश्न नंबर एक, हम अनेक किंतु एक हैं, उदाहरण देकर इस, इस बात को समझाइए। क्या कह रहे हैं कि भाई हम अनेक लेकिन एक, आपको एग्जाम्पल देकर यानी कि उदाहरण देकर आपको इस बात को समझाना होगा। तो चलो भाई ये लो, हम अनेक किंतु एक, उदाहरण के रूप में विभिन्न धर्मों के लोग भी एक साथ रहते हैं और एक दूसरे का सम्मान करते हैं। मतलब यही है कि भाई हमारे देश के अंदर बहुत सारे धर्म के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बहुत सारे धर्म के लोग रहते हैं, ठीक। और ये सभी धर्म के लोग एक साथ रहकर एक दूसरे का क्या करते हैं, सम्मान करते हैं, ठीक है।
प्रश्न नंबर दो, कविता में भारत की विविध रंग रूप रंग के बारे में बताया गया है। विविध रंग रूप रंग का क्या अर्थ है? इसमें क्या कह रहे हैं कि भाई भारत के अंदर विविध रूप रंग ये चीज़ आई है, मतलब विविध रूप रंग के बारे में बताया गया है। विविध रूप रंग का क्या अर्थ होता है? तो भाई विविध रूप रंग का अर्थ यही होता है कि भाई आप अलग-अलग बैकग्राउंड से हो, मतलब कि आप अलग-अलग जगह से हो, आप अलग-अलग धर्म से हो, अलग-अलग भाषा से हो, अलग-अलग आपकी संस्कृति है, यही है इसका अर्थ, ठीक है। तो यहाँ भारत के विविध रूप रंग का अर्थ है कि भारत में विभिन्न धर्म, भाषा, संस्कृति, रंग, वस्त्र आदि है जो हमें एकता में विविधता का अनुभव कराते हैं। चलो प्रश्न नंबर तीन, चल रहे मिला कदम, इस पंक्ति में किनके कदम मिलाकर चलने की बात की गई है? तो इसका उत्तर हो गया चल रहे मिला कदम। इस पंक्ति में बात यह कही गई है कि हम सभी भारतीय मिलकर आगे बढ़ रहे हैं, साथ में प्रगति की दिशा में कदम बढ़ा रहे हैं। तो ये हो गया इसका उत्तर। चलो शब्दों का खेल प्रश्न नंबर एक, कविता में समान ध्वनि वाले शब्द छांट कर लिखिए। क्या करना है भाई, आपको कविता पे दोबारा जाना है और ऐसे ध्वनि वाले शब्दों को छांट के यहाँ पे लिखना होगा। जैसे प्रदेश, कविता के अंदर देश आया है, ठीक है। रंग, रंग से जुड़ा क्या है, रुको चलते हैं वापस इस पे चलते हैं, रुको एक बार देख लेते हैं शब्द कौन कौन से हैं। तो शब्द है प्रदेश रंग हम बोलियां, प्रदेश रंग हम बोलियां। चलो तो हम का तो कदम हो गया, ठीक है, और आ, रंग, रंग ये रहा, रंग का अंग हो गया, ठीक है, प्रदेश का देश हो गया, ठीक है, और किसका था, बोलियां ना, तो बोलियां ये टोलियां, बोलियां का टोलियां हो गया, ठीक। चलो यही आपको लिख देना है इसके अंदर, ठीक। तो ये रहे इसके उत्तर। चलिए प्रश्न नंबर दो, समान ध्वनि वाले कुछ शब्द अपने मन से लिखिए। आपको क्या करना है, आपको इनसे मिलती जुलती ध्वनि वाले शब्दों को अपने मन से लिखना होगा। जैसे बोली का, भाई बोली का टोली, चोली और रोली, कुछ भी लिख दो। एक, एक का अनेक, या फिर सेक, देख, ठीक, ऐसे कर दो। राग, राग का भाग, साग, चाग, कुछ भी लिख सकते हो आप, नाग, जो भी आपकी इच्छा हो। चलो जी प्रश्न नंबर तीन, भूमि से जोड़कर नए शब्द बनाइए। आपको भूमि से जोड़कर नए शब्द बनाने होंगे, जैसे रणभूमि, पितृभूमि, मातृभूमि, ठीक है, ऐसे आप बना सकते हो। युद्ध भूमि, ठीक, युद्ध भूमि भी हमारा होता है एक शब्द। चलो मैंने एक खाली छोड़ दिया, मैं चाहता हूं कि एक ना आप खुद से बनाने की कोशिश करो।
समझिए और लिखिए। प्रश्न नंबर एक, कविता की पंक्ति पूरा कीजिए। देखो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको ना दोबारा कविता पर जाना है, आपको ये पंक्ति पढ़नी कहाँ पे है, हैं कई प्रदेश के, उसके बाद में एक देश वाली लाइन थी पहले, सबसे पहले ये सेकंड नंबर वाली लाइन है, ठीक है, तो आपको उसी को यहाँ पे लिख देना है, ठीक। कुछ नहीं करना है, कविता पढ़ना है और जो जो लाइनें यहाँ पे गायब हैं उनको आपको लिख देना है। तो कविता भाई पढ़ लो एक बार दोबारा, से कोई दिक्कत नहीं है। प्रश्न नंबर दो, सही अर्थ की जोड़ी बनाकर लिखिए। आपको सही अर्थ की जोड़ी बनाकर लिखनी होगी। जैसे कंठ, कंठ का मतलब होता है गला, तो भैया ये हो गया। आ, पहनावा, पहनावा का मतलब होता है जो हम पहनते हैं कपड़े, वेशभूषा, ये हो गया। विविध का मतलब होता है कई प्रकार के, और समझ का मत, आ, समक्ष का मतलब होता है सामने, ठीक। समक्ष मतलब आप किसी के समक्ष उपस्थित हो, मतलब आप किसी के सामने उपस्थित हो, ठीक है। तो ये हो गया इसका उत्तर। प्रश्न नंबर तीन, सही अर्थ वाले वाक्यों पर सही का चिन्ह लगाइए, यानी जो सही अर्थ वाले वाक्य हैं उन पे आपको सही का चिन्ह लगाना होगा। का है मेरा भारतीय वेश एक का अर्थ, यानी भारतीय वेश एक का, इसका अर्थ क्या होगा? सभी भारतीयों का एक ही पहनावा है, भारत में अनेक प्रकार की वेशभूषा है, लेकिन सभी भारतीय एक हैं, तो ये है इसका अर्थ, ठीक है। सेकंड वाले पे आपको टिक लगाना है। खा क्या कह रहा है, बोलियां हजार हैं में हजार का अर्थ है, मतलब बोलियां हजार हैं तो इसमें हजार का क्या अर्थ हो गया, बहुत सारी बोलियां हैं, हजार बोलियां हैं, तो इसका हो जाएगा बहुत सारी बोलियां हैं, ठीक है, बहुत सारी बोलियां। यहाँ पे हजार का मतलब ये नहीं कि हजार ही बोलियां हैं, नहीं नहीं नहीं, हजार शब्द का इस्तेमाल किया गया है ये दिखाने के लिए कि बहुत सारी बोलियां हैं। चलिए पढ़िए और जानिए। मेरा नाम आइथे क्या है, आथे, सॉरी आथो ईबा, आथो ईबी, सॉरी आथो ईबी, आथो ईबी है। मैं मणिपुर में रहती हूँ। मुझे खाने में आ, ये कौन सी डिश है भाई, एरोलंबा बहुत पसंद है। ये कैसी डिश है, ये तो मैं पहली बार नाम सुन रहा हूँ इसका। मेरा नाम गुरप्रीत है, मैं अमृतसर का रहने वाला हूँ। मैं बोल नहीं सकता हूँ, मैं संकेत भाषा में बात कर सकता हूँ। खाने में मुझे मक्के की रोटी और सरसों का साग पसंद है। भाई ये तो मैंने खाया है, मक्के की रोटी सरसों का साग, लेकिन मुझे ये नहीं पता कौन सी डिश है, वेज है कि नॉन वेज है। आ, वेज है तो बढ़िया है, वैसे मैं नॉन वेज खाता नहीं हूँ। मेरा नाम पूर्वा है, मैं महाराष्ट्र की रहने वाली हूँ। मैं मराठी भाषा बोलती हूँ। खाने में मुझे पूरन पोली पसंद है। ये पूरन पोली क्या होता है ये तो मुझको नहीं पता भाई। पूरन पोली किसी ने खाई है क्या? मैंने तो नहीं खाई है। बताओ बच्चों, क्या आप में से किसी ने पूरन पोली खाई है? तो मैंने नहीं खाई, अगर आप लोग खाए हो तो वही बढ़िया है। मेरा नाम वेंकट है, मैं तमिलनाडु का रहने वाला हूँ। मैं तमिल भाषा बोलता हूँ। खाने में मुझे इडली सांभर पसंद है। देखो मैं ना इडली सांभर खाया है, मैंने इडली सांभर खा रखा है। यहाँ पे देखो मैंने इडली सांभर खाया है और इस वाले में मैंने ये मक्के की रोटी सरसों का साग खाया है।
चलो आगे चलते हैं। नाम मेरा आ, हंसा है, मैं गुजरात की रहने वाली हूँ। मुझे गरबा डांडिया नृत्य बहुत पसंद है। मुझे खाने में ढोकला और खांडवी पसंद है। देखो ढोकला तो मुझको मैंने खाया हुआ है, खांडवी क्या होता है? खांडवी मैंने नहीं खाया, कुछ आई थिंक मीठी डिश होगी, नाम से पता चल रहा है, क्योंकि गुजरात में पता है चीनी को खांड बोलते हैं, ठीक है। तो खांडवी मुझको लग रहा है कि ये शायद कोई मीठी डिश है। चलो जो भी है, मैं यास्मीन हूँ, मैं लक्षद्वीप की रहने वाली हूँ। मुझे कदलक्का कदलक्का मिठाई बहुत पसंद है। तो भाई कदलक्का मिठाई, ये तो मैं पहली बार इसका नाम सुन रहा हूँ, कभी खाया नहीं है, लेकिन अगर मौका मिलेगा तो भाई खाएंगे ज़रूर, क्योंकि मीठी चीज़ मुझे बड़ी अच्छी लगती है। चित्र आधारित प्रश्न, मणिपुर में आइथो इबी को खाने में क्या पसंद है? भाई आइथो इबी को क्या पसंद है? तो आइथो इबी को क्या था, एक से एक अजीब सा नाम, ये वाला एरो क्या है, एरोम्बा, हाँ एरोम्बा, एरोम्बा पसंद है, एरोम्बा, एरोम्बा पसंद है। यहाँ पर ऐसे लिख दो, आइथोबी को एरोम्बा पसंद है। महाराष्ट्र की पूर्वा कौन सी भाषा बोलती है? तो महाराष्ट्र की पूर्वा बोलती है मराठी। तमिलनाडु के वेंकट को खाने में क्या पसंद है? तो भाई इनको इडली सांभर पसंद है। गुजरात की हंसा को कौन सा नृत्य अच्छा लगता है? तो गुजरात की हंसा को गरबा अच्छा लगता है। ठीक, ये हो गए इनके। अरे ये क्या, मैं शायद इसका उत्तर टाइप करना, हाँ मैं इसका टाइप करना भूल गया हूँ, ठीक है, आप लोग फिलहाल लिख लीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। पता कीजिए आप अपने प्रदेश के आसपास के तीन चार प्रदेशों की भाषा, खान पान, वेशभूषा, तीज त्योहारों के बारे में पता कीजिए और साथियों के साथ चर्चा कीजिए। ये प्रश्न क्या कह रहा है कि भाई आप जिस भी प्रदेश में रहते हो उसके आसपास के जो तीन चार प्रदेश हैं, आपको उनकी भाषा, उनके खान पान, वेशभूषा और उनके त्योहारों के बारे में जानकारी निकालनी होगी और फिर अपने साथियों के साथ में, अपने दोस्तों के साथ में चर्चा करो। वैसे पता है ये बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है, अगर आप लोग क्लास में जाओ तो इसको कर सकते हो, काफ़ी अच्छी आप लोग की रिसर्च होगी इससे, तो ये आप लोग करना चाहिए मेरे हिसाब से। चलो मिलकर गाइए। देखिए पाठ हमारा खत्म हो चुका है, बस आखिर में ये छोटी सी कविता है, इसको भी भाई गा ही लेते हैं, जब पूरा पाठ कर लिया तो इसको भी कर लेते हैं। ठीक, हिंद देश के निवासी, हिंद देश के निवासी सभी जन एक हैं, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हैं, बोला बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, प्यारे प्यारे फूल गूंथे माला में एक हैं।
कोयल की कूक प्यारी, पप, पपीहे की टोल प्यारी, टेल प्यारी, सॉरी टेर प्यारी, गा रही त, तराना बुलबुल राग मगर एक है, गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी, जाके मिली सागर में हुई सब एक हैं। अच्छा बस इतना ही है। तो ये हमारी छोटी सी कविता थी, आ, मात्र आठ लाइन की, ऐसी पढ़ने के लिए है, आपको इसमें कुछ मतलब करना नहीं है, ऐसे पढ़ने के लिए पढ़ लो, ठीक है। चलो तो ये मेरा पूरा पाठ हो गया। उम्मीद है आपको ये पाठ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले दोस्तों मेरी आप लोग से छोटी सी विनती है कि अगर आपको ये पाठ समझ में आया है, आप अगर आपको ये पाठ अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम लोग मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।